Hello everyone and welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं सलोनी राजपूत, आपकी Maths एक्सपर्ट, और आज की क्लास में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 12.1 का आखिरी question, that is question number 16। Yes student, आखिरी क्वेश्चन बचा है, इसके साथ आज ये एक्सरसाइज भी हो जाएगी खत्म। ये बिलोंग करते हैं आपके Class 6 Maths के Chapter से। Chapter का नाम है ratio and proportion. So ratio and proportion chapter से ये चीजें करती हैं बिलोंग आपके Class 6 मैथमेटिक्स में। NCERT बुक के पेज नंबर 252 पे दिए हुआ है ये एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। सो, क्या है Question 16, वो तो अभी अपन रीड करके समझ लेंगे और सॉल्यूशन भी देख लेंगे, पर इसका मतलब है कि हम फिफ्टींथ क्वेश्चन ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। अगर मैं प्रीवियस वीडियो क्लास की बात करूं कि पिछले वीडियो क्लास में हमने क्या पढ़ा था, सो, इसके पिछला क्वेश्चन फिफ्टींथ, फोर्टीन्थ, थर्टीन्थ, यानी थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, तीन क्वेश्चन वहां पे हमने ऑलरेडी सॉल्व कर लिए थे। एक क्वेश्चन I guess थोड़ा सा बड़ा था, बाकी दो क्वेश्चन छोटे छोटे थे। ये थर्टींथ क्वेश्चन में विड्थ और लेंथ का हमको क्या दिया हुआ था, कहीं कहीं विड्थ लेंथ मेजर नहीं दी थी, Ratio दिए थे, उस हिसाब से हमने लेंथ विड्थ मिसिंग फाइंड कर ली थी। फिर अगला क्वेश्चन फोर्टीन्थ में हमें बोला था शीला और संगीता के बीच 20 पेनों को डिवाइड करो, किस Ratio में, थ्री Ratio टू में। और इससे नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो क्या था कि एक जो मदर है, मम्मी है, उनको थर्टी सिक्स रुपए डिवाइड करना है उनकी दो बेटियों के बीच, श्रेया और भूमिका, और Ratio डायरेक्ट ना देके बोला कि उनकी एजेस का जो Ratio है उस Ratio में, यानी वो जितने साल की हैं उनका Ratio निकाल लो, उस Ratio में थर्टी सिक्स को डिवाइड कर देना। सो, हमने देखा फिफ्टीन Ratio ट्वेल्व हमें क्या मिला, फाइव Ratio फोर के बराबर, जिसका हमने निकाला तो एक को बीस और एक को सोलह रुपए मिलने थे। सो, ये हो गया था क्वेश्चन फिफ्टींथ भी सॉल्व। अब है अगला Question 16। अब फिफ्टींथ तक I hope आपने अच्छे से रिवीजन कर लिया होगा, क्योंकि हमारे ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम कंसेप्ट में बहुत बार पढ़ चुके हैं, एग्जाम्पल्स कर चुके हैं इस तरीके के, तो अब ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजी लग रहे होंगे, राइट? तभी लगेंगे इजी जब आप ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके हो। सो क्वेश्चन सिक्सटीन हमको दिया है present age of father is 42 years, यानी कि एक जो फादर हैं उनकी प्रेजेंट एज, अभी की एज, प्रेजेंट मतलब अभी वो कितने साल के हैं, उनकी अभी एज है फादर की 42 इयर्स, यानी कि पापा हैं 42 साल के, and that of his son, और उनका जो बेटा है वो कितने साल का है, 14 इयर्स, यानी 14 साल का। So find the ratio of, हमको किसका Ratio निकालना है, present age of father to the present age of son, यानी कि पापा की जो प्रेजेंट एज है वो और जो सन बेटे की प्रेजेंट एज है, उन दोनों का Ratio हमको निकालना है। नेक्स्ट हमको दिया है age of father to the age of son, father की एज और सन की जो एज होगी उनका Ratio निकालेंगे, लेकिन कब, when son was 12 years old, जब बेटा 12 साल का था उस समय पापा और सन की एज का Ratio क्या होगा।
Next, age of father after 10 years to the age of son after 10 years. 10 साल के बाद फादर और सन की एज का Ratio निकालना है। लास्ट डी में दिया है age of father to the age of son when father was 30 years old. जब फादर 30 साल के थे, 30 इयर्स एज थी उनकी, तब फादर और सन की एज का Ratio कितना होगा ये चाहिए। सुनने में तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इजी लगते हैं, पर बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं इसमें इन्वॉल्व एज के। इन कंसेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है। ये क्वेश्चन आगे चल के आपको जब आप ट्वेल्थ के बाद कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करोगे ना, गवर्नमेंट एग्जाम्स की, इस टाइप के क्वेश्चंस वहाँ पर पूछे जाते हैं। बैंकिंग के एग्जाम्स हो गए उनमें, या पुलिस के एग्जाम्स हो गए, इन सब में इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। वो थोड़े से और कॉम्प्लेक्स बन के आएंगे, पर बेस तो यही रहेगा। जब बेस समझ में आएगा तभी तो बड़े-बड़े और क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। तो बहुत अच्छे से समझना इस एज वाले क्वेश्चन को। प्रेजेंट एज का मतलब होता है अभी, प्रेजेंट, प्रेजेंट मतलब आज का दिन, यस्टरडे मतलब जो चला गया, टुमारो जो आएगा, प्रेजेंट मतलब आज। आज एज किस कितनी है फादर की? 42 इयर्स। तो अभी हम प्रेजेंट की बात कर लेते हैं। प्रेजेंट में फादर और सन, ठीक है। प्रेजेंट में फादर और सन की बात करें तो वो कितने हैं? फादर 42 इयर्स के हैं और जो सन है वो 14 इयर्स का है। यही है कब? अभी, आज। हमको Ratio निकालना है सबसे पहले present age of father to the present age of son का, यानी कि फादर और सन की प्रेजेंट एज का Ratio हमको चाहिए। कितना होगा? तो फादर Ratio सन, फादर पहले है तो उनकी एज न्यूमरेटर में लिखाएगी, सन बाद में बोला गया है तो उनकी एज डिनोमिनेटर में आएगी। सो 42 Ratio 14 आ गया। अब इसको हम क्या कर सकते हैं, लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। तो या तो थोड़ा थोड़ा करते जाओ, 42 को और 14 को 2 से डिवाइड करो, फिर आगे करते जाना, या इनका एचसीएफ निकाल लो, दोनों में से कोई भी चीज़ कर सकते हो। 42 के फैक्टर्स अगर निकालो, सो 2 2 टाइम्स 4 1 टाइम्स 2 3 7 टाइम्स 21 और 7 1 टाइम्स 7। 14 के फैक्टर्स निकालो, 2 7 टाइम्स 14 7 1 टाइम्स 7। दोनों में कॉमन क्या क्या है? एक 2 है दोनों में और एक 7 है दोनों में, तो 2 इंटू सेवन फोर्टीन क्या आ गया इनका एचसीएफ। यानी कि अगर मैं इन दोनों को 14 से डिवाइड करूं तो ये अपने लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे। 42 को 2 और 7 यानी 14 से डिवाइड कर दिया तो बचा क्या? 3 बचेगा, यानी कि 14 3 टाइम्स होता है 42, और 14 वन टाइम्स होगा 14। तो फादर Ratio सन कितना आ गया, थ्री Ratio वन के बराबर। यानी कि आज अगर हम देखें तो आज पापा और बेटे का जो एज का Ratio है वो थ्री Ratio वन है। यानी कि अगर बेटा एक साल का तो पापा तीन साल के, इस टाइप का Ratio आया है। तीन गुना वो ज़्यादा है, पापा की एज थ्री टाइम्स ज़्यादा है बेटे की एज से, तीन गुना ज़्यादा। फोर्टीन का थ्री टाइम्स करोगे तब क्या मिलेगा आपको, फोर्टी टू मिलेगा। यानी बेटा चौदह साल का है, चौदह का तीन गुना करो तब पापा की एज आ रही है। तो ये आपको Ratio थ्री Ratio वन बता रहा है। तो ए आंसर क्या आया, ratio of present age of father to present age of son is three ratio one. कैसे निकाला ये समझ में आ गया आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमें क्या दिया हुआ है, अगला दिया हुआ है age of father to the age of son. Father का और सन की एज का ही Ratio चाहिए, लेकिन कब, when son was 12 years old, यानी कि जब सन यानी कि उनका जो बेटा है वो कितने साल का था, 12 साल का, तब फादर और सन के एज का Ratio चाहिए। तो क्या करें, फादर अपॉन सन, तो फादर कितने के हैं, 42 के, और बेटे का कब का निकाल रहे हैं हम, जब वो 12 साल का था। तो Ratio ऐसे निकालेंगे क्या, 14 अपॉन 12? नहीं, 42 अपॉन 12 ये नहीं होगा। 12 सही है क्योंकि उसमें दिया है कि when son was 12 years old, जब बेटा 12 साल का है तब हमको Ratio चाहिए, यानी कि सन की एज 12 इयर्स आएगी, ये सही है। पर क्या फादर की एज वही 42 इयर्स आएगी? नहीं, फादर की एज भी तो चेंज होगी। बेटा अगर 12 साल का है, यहाँ पे बेटा कितने साल का था, 14 का, तब फादर 42 के हैं, तो 12 साल मतलब दो साल पहले की बात चल रही है। अगर आज मेरी एज 14 इयर्स है तो दो साल पहले मैं 12 इयर्स की रहूं, रही होंगी, 12 प्लस टू करके ही तो आज मैं 14 इयर्स की हो पाई, यानी दो साल पहले की बात चल रही है। तो अगर मैं दो साल पहले दो इयर्स मेरी एज कम थी तो मेरे फादर जो हैं, मेरे पापा जो हैं, वो भी दो साल पहले उनकी आज जो उम्र है वो दो साल कम रही होगी दो साल पहले। ये बात समझ में आ रही है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझना ये एजेस वाले क्वेश्चन में कि अगर कोई बात कुछ साल पहले या कुछ साल बाद की चल रही है तो उतने साल पहले और उतने साल बाद सबकी एज चेंज होगी। अगर आज मेरी एज चौदह साल है और मैं बारह साल की कब थी, बारह क्या हुआ, चौदह से दो कम हुआ, यानी कि टू टू इयर्स पहले मैं ट्वेल्व इयर्स की थी, तो मेरे मम्मी पापा की एज भी दो साल कम होगी तब, मेरा छोटा भाई भी दो साल और छोटा होगा तब।
यानी कि सबकी एज कम हो जाएगी। वहीं अगर मैं दो साल बाद की बात करूं या एक साल बाद की बात करूं कि अब अगली साल मैं कितने की होंगी, तो अगर अभी मैं 14 इयर्स की हूं तो नेक्स्ट ईयर मैं 15 इयर्स की हो जाऊंगी। मेरे फादर भी एक साल बड़े हो जाएंगे, मेरी मदर भी एक साल और उनकी एज बढ़ जाएगी। यही होता है ना। तो फ्यूचर में आप बात कर रहे हो, अगर एक साल बाद, दो साल बाद, चार साल बाद, दस साल बाद, तो एज उतनी बढ़ जाएगी, ऐड हो जाएगी आज की एज में। वहीं अगर कुछ साल पहले की बात कर रहे हो आप, पास्ट की बात कर रहे हो, एक साल पहले, दो साल पहले, दस साल पहले, तो उतने ईयर्स आपकी एज से कम हो जाएंगे, तब आप उतने साल के रहे होगे। यानी कि यहाँ पे 14 माइनस टू किया होगा तब जाके 12 ईयर्स हुआ। यानी कि बेटा 12 साल का कब था? दो साल पहले, टू कम हुए। तो फादर की एज क्या होगी दो साल पहले? फादर की एज में से भी टू माइनस कर दो तो 42 माइनस टू फोर्टी ईयर्स। यानी कि यहाँ हम फादर की एज 42 नहीं लेंगे, क्या लेंगे? 40। कि जब उनका बेटा 12 साल का था तब फादर की एज क्या थी? 40 इयर्स थी। तो उनका Ratio क्या होगा? तो ये ना होके क्या होगा ratio, father ratio son 40 ratio 12। अब इसका हम फाइंड कर लेते हैं क्या Ratio सिंपलेस्ट फॉर्म में। सो 40 के फैक्टर्स निकालो, 2 20 टाइम्स, 2 10 टाइम्स, 2 5 टाइम्स और 5 1 टाइम्स। 12 के फैक्टर्स निकालो, 2 6 टाइम्स, 2 3 टाइम्स और 3 1 टाइम्स। Got it? तो ये कितना हुआ, क्या क्या कॉमन आया दोनों में? 2 एक बार है, दूसरी बार भी है, ये 2 और 5 है, है ना। सो, अब और 2 यहाँ नहीं है, 3 यहाँ है तो यहाँ नहीं है, यानी कि दो बार 2 कॉमन है, यानी 2 इंटू टू फोर है कॉमन। तो यानी कि मैं क्या करूँ, 4 से कर देती हूँ इनको डिवाइड। 40 डिवाइड बाय 4, 4 10 टाइम होगा 40, 12 डिवाइड बाय 4, 4 3 टाइम्स होगा 12। तो Ratio क्या आ गया, 10 Ratio 3। यानी कि जब बेटा 12 साल का था उस समय पापा और बेटा, फादर और सन की एज का Ratio कितना है, 10 Ratio 3। क्यों? क्योंकि जब दो बारह साल का बेटा था, यानी कि आज अगर वो 14 इयर्स का है तो 12 इयर्स का वो दो साल पहले था, तो उस समय फादर की एज क्या रही होगी, दो साल कम, 42 माइनस टू यानी 40 इयर्स थी फादर की एज। तो इसलिए 40 अपॉन 12 करके इनका Ratio निकाला, जो कितना आया, 10 Ratio 3 के बराबर। ये इंपॉर्टेंट है समझना, अधिकतर बच्चे 42 लिख देते हैं यहाँ और आंसर गलत हो जाता है।
बारह ईयर का बेटा है तो फादर भी अलग ही रहे होंगे। चौदह ईयर का है तब फादर फोर्टी टू के हैं, तो बारह ईयर के में वो फोर्टी के होंगे क्योंकि दो साल पहले की बात चल रही है। ऐसा कैसे पता चला कि दो साल पहले की बात चल रही है? क्योंकि प्रेजेंट एज बेटे की, आज बेटा चौदह साल का है तो बारह साल का कब रहा होगा? दो साल छोटा, यानी दो साल पहले रहा होगा वो बारह साल का। इस वजह से इस वजह से टू माइनस किया फादर की एज में कि दो साल पहले फादर की एज दो साल कम होगी, यानी forty two minus two forty रही होगी। सो ये हो गया आपका Question 16 का ए पार्ट सॉल्व। अब आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 16 के बी पार्ट पे चलते हैं। बी पार्ट में अब हमको क्या फाइंड करना है? बी पार्ट हो गया है ना, ए और बी दोनों पार्ट हो गए हमारे सॉल्व। पहले वाले में सीधा प्रेजेंट एज चाहिए थी तो 42 अपॉन फोर्टीन आ गया था, दूसरे वाले में दो साल पहले तो 40 अपॉन ट्वेल्व आया। ओके, अब थर्ड सी पे चलते हैं। सी में क्या पूछा गया है? Age of father after 10 years to the age of son after 10 years. After 10 years, after का मतलब होता है बाद में, यानी कि 10 साल बाद की बात चल रही है, यानी कि फ्यूचर की बात चल रही है। अगर आज मैं 14 साल की हूं तो मैं 10 साल बाद कितने साल की होंगी? आज मैं जितने भी साल की हूं उसमें 10 साल और ऐड हो जाएंगे, 10 और प्लस कर दूंगी तो उतनी एज हो जाएगी मेरी 10 इयर्स के बाद। यानी कि आज से आफ्टर 10 इयर्स की एज अगर मुझे चाहिए तो आज की प्रेजेंट एज में मुझे 10 का प्लस करना पड़ेगा। तो क्या लिखेंगे? आफ्टर 10 इयर्स, यानी कि 10 साल के बाद। आफ्टर 10 इयर्स फादर की एज कितनी हो जाएगी? अभी फादर 42 इयर्स के हैं, उसमें 10 और जोड़ दो तो कितना हो जाएगा? 52 इयर्स, यानी कि फादर 52 इयर्स के हो जाएंगे 10 इयर्स के बाद, आफ्टर 10 इयर्स। और सन अभी वो 14 इयर्स का है तो वो 10 साल बाद कितने का हो जाएगा? 24 इयर्स का। दोनों का बोला है कि फादर 10 ईयर बाद और सन 10 ईयर बाद, फिर से फादर पहले दिए हैं तो न्यूमरेटर में फादर की एज आएगी दैट इज 52, अपॉन डिनोमिनेटर में सन की आएगी 24। इन दोनों का लोएस्ट फॉर्म में Ratio निकाल लेते हैं। 52 के फैक्टर्स निकालो, 2 2 times 4 1 5 2 6 times 12, 2 1 times 2 2 3 times 6, 13 1 times 13, right. Next 24 के फैक्टर्स निकालो, 2 1 time 2 2 2 time 4 2 6 time 12 2 3 times 6 3 1 times 3।
तो अब हमें यहाँ क्या मिल जाएगा, कॉमन, एक बार टू कॉमन है, दूसरी बार फिर से टू कॉमन है, थर्टीन है, यहाँ है क्या, नहीं, यानी कि बस two into two four common है यहाँ पे। तो फोर से क्या कर देंगे हम दोनों को डिवाइड। अब फिफ्टी टू से को फोर से डिवाइड करो, फिफ्टी टू में से फोर डिवाइड हो गए, कितना बचा, थर्टीन, यानी कि फोर थर्टीन टाइम्स होगा फिफ्टी टू। ऐसे ही ट्वेंटी फोर को फोर से डिवाइड करो, फोर सिक्स टाइम्स होता है ट्वेंटी फोर, नहीं तो ये चला गया फोर में, तो टू इंटू थ्री सिक्स बचा। ऐसे हम डायरेक्ट बिना डिवीजन के आंसर लिख सकते हैं कि उनके फैक्टर में से जितना कॉमन था वो हटा दो, जितना बचा उसको मल्टीप्लाई करके आंसर आ जाएगा। सो थर्टीन अपॉन सिक्स यानी कि थर्टीन Ratio सिक्स हमें क्या मिला, हमारा फाइनल आंसर कि दस साल के बाद फादर और सन की एज का जो Ratio होगा वो थर्टीन Ratio सिक्स होगा। सबको बात समझ में आई? बहुत अच्छे। सो, यहाँ पे ये मुश्किल नहीं था कि थर्टीन Ratio सिक्स होगा या नहीं या क्या, यहाँ पे ये देखना था कि दस साल के बाद आप उनकी एज कितनी लिख रहे हो। तो फादर की 42 प्लस 10 52 इयर्स और सन की 14 प्लस 10 24 इयर्स एज रहेगी आफ्टर 10 इयर्स, दस साल के बाद। ये बात सबको समझ में आ गई? तो फिर हम आगे बढ़ सकते हैं। सी पार्ट हो गया थर्टीन Ratio सिक्स। आगे लास्ट डी पार्ट जो बचा है इस क्वेश्चन का उसको देख लेते हैं। डी पार्ट में बोला है age of father to the age of son. फिर से फादर और सन की एज का ही Ratio चाहिए। व्हेन, कब? When father was thirty years old. Was मतलब पास्ट की बात चल रही है। थर्टी इयर्स ओल्ड, जब फादर की एज कितनी थी, जब फादर तीस साल के थे उस समय हमें फादर और सन की एज का Ratio चाहिए। अभी फादर की एज कितनी है, फोर्टी टू। हम कब की बात कर रहे हैं, थर्टी इयर्स की। यानी कि आज अगर वो फोर्टी टू साल के हैं तो वो तीस साल के कब होंगे, कुछ टाइम पहले होंगे। कितने साल पहले होंगे, माइनस कर लो, forty two minus thirty, twelve years, बारह साल पहले, पास्ट की बात कर रहे हैं, निकल चुके वो साल, हम फ्यूचर में आ चुके हैं, प्रेजेंट में हैं हम अभी। यानी कि उसके जो पापा हैं अभी उनकी एज कितनी है, फोर्टी टू इयर्स है, फोर्टी टू इयर्स है। और मैं अगर बात करूं ट्वेल्व ईयर पहले की, बारह साल पहले की, तो two minus two zero, four minus one three, यानी बारह साल पहले उसके पापा तीस साल के होंगे। सबको ये पता है या नहीं? यानी कि हमसे बोला गया है फादर और सन की एज का Ratio चाहिए, कब? जब फादर थर्टी इयर्स के थे। यानी कि हमें फादर Ratio सन में फादर की एज तो थर्टी लिखनी है, पर इंपॉर्टेंट है सन की एज क्या लिखें।
आज पापा की उम्र 42 साल की है, तो अगर वो 30 साल के होंगे तो कुछ समय पहले होंगे वो 30 साल के, तो क्या उस समय बेटा 14 साल का ही होगा? नहीं, बेटा 14 साल का कब है? जब उसके फादर 42 इयर्स के हैं। अगर फादर के 30 इयर्स के हैं, यानी कि उसके पापा की उम्र पहले की बात चल रही है, तो बेटा भी कुछ अलग एज रही होगी उस टाइम। 12 साल पहले बेटा 12 साल छोटा होगा। आई बात समझ में? जैसे ये क्वेश्चन था ना, when son was 12 years old, same वही क्वेश्चन है, अलग है। यहाँ पे बेटा 12 साल का है तब हमें निकालना था Ratio, तो हमने कहा अभी बेटा 14 साल का है, 12 साल मतलब 2 साल पहले की बात चल रही है, तो फादर की एज 2 साल पहले 42 माइनस 2 40 ईयर्स थी, तो 40 अपॉन 12 आ गया था Ratio. यहाँ फादर की एज दी है 30, सन की एज पता करना है कि जब 30 साल के फादर थे उसके तो सन कितने इयर्स का था। तो हमने देखा 42 में से अगर हम 30 इयर्स माइनस कर दें तो कितना मिलेगा हमको, 12। यानी कि वो 30 इयर्स के कब रहे होंगे, 12 साल पहले होंगे, 12 इयर्स पहले की बात चल रही है। तो बच्चा 12 इयर्स पहले कितने एज का था, तो अभी है बच्चा 14 साल का, 12 साल उसमें से कम कर दें तो क्या बचेगा, 2 साल। यानी कि बच्चे की एज 12 साल पहले कितनी थी, 2 साल की। 12 years ago son was 2 years old, फिर 12 साल हुए, 2 प्लस 12 हुए, तो आज जाके वो 14 इयर्स का हुआ है। सो ये है इसका मेन मतलब। यहाँ पे सीधा बोला है कि फादर हैं 30 इयर्स के, तो फादर और सन का Ratio बताओ, तो फादर की जगह 30 आएगा, अब सन की जगह क्या लिखूं, ये दिक्कत थी। तो मैंने कहा यार फादर अभी 42 इयर्स के हैं, 30 इयर्स के कब होंगे, कुछ साल पहले, कितने पहले, तो 42 माइनस 30 कर लो, यानी 12 साल पहले पापा की एज 30 इयर्स की थी, तो 12 साल पहले सन की एज कितनी थी, सन अभी बारह चौदह का है, 12 साल पहले 12 कम कर दो, यानी कि 14 माइनस 12 2 ईयर्स, यानी कि सन की एज जो आएगी वो कितनी आएगी, 2 इयर्स आएगी। तो यहाँ सन की जगह हमें यहाँ पे 2 लेना है, तो Ratio होगा 30 Ratio 2। इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करें, 2 से डिवाइड करें, सो 2 15 टाइम्स 30 और 2 1 टाइम्स 2, तो Ratio क्या आ गया, 15 Ratio 1 आ गया हमारा आंसर। कि जब फादर 30 इयर्स के थे तब फादर सन का Ratio जो है एज का वो 15 Ratio 1 है। सो ये था आपका फाइनल आंसर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको सॉल्यूशन देख लीजिए एक बार। चार अलग अलग हमने क्वेश्चन फाइंड करे इसमें, हर क्वेश्चन में हमने फादर और सन के एज का Ratio ही निकाला है, बस टाइम पीरियड अलग था। यहाँ प्रेजेंट था यानी कि आज जो दोनों जितने साल के हैं, यहाँ 2 साल पहले का था, यहाँ 10 साल बाद का था और यहाँ पे 12 साल पहले का।
सो, अगर आपको समझ में आ गया तो अब आप देख लीजिए कि इसको लिखना कैसे है। शुरुआत करेंगे सॉल्यूशन का कहाँ से, यहाँ से। Present age of father is 42 years. Father अभी कितने साल के हैं? 42 साल के हैं। Present age of his son is 14 years और उनका बेटा कितने साल का है? 14 साल का है। तो सबसे पहले ए पार्ट में हमको फाइंड करना था ratio of present age of father to the present age of son, दोनों की प्रेजेंट एज का Ratio. पहले फादर दिया है तो पहले न्यूमरेटर में फादर की एज लिखाएगी। तो प्रेजेंट है 42 और 14, तो 42 अपॉन 14 किया, दोनों को हमने क्या किया, डिवाइड किया कैसे, 14 से, क्योंकि 14 आया था 42 और 14 का एचसीएफ। अगर हम एचसीएफ से डिवाइड करते हैं किसी फ्रैक्शन को तो वो लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो हमें मिला Ratio थ्री Ratio वन, यही आया था हमारा आंसर। तो ये है पहला पार्ट। अब इसका दूसरे पार्ट पे चलो। दूसरे पार्ट में हमें क्या निकालना था, बी पार्ट में, when son was 12 years old, जब बेटा 12 साल का था तब उनका Ratio निकालना है फादर और सन की एज का। When son was 12 years old, that is 14 minus 12, that is 2 years ago, father's age is 42 minus 2 यानी 40 years old. बोल रहे हैं कि जब बेटा 12 साल का था, 12 साल का कब था, आज वो 14 साल का है, 12 साल का वो 14 माइनस 2 यानी कि 2 साल पहले था। तो 2 साल पहले फादर कितने इयर्स के रहे होंगे, तो अभी से 2 साल पहले यानी 42 माइनस 2 40 इयर्स के थे फादर। तो Ratio क्या हो जाएगा, 40 अपॉन 12। तो दोनों को हमने डिवाइड किया, ये प्लस का साइन नहीं है, ध्यान रखिएगा, बार बार मैं बताती हूँ ये डिवाइड का है। दोनों को 4 से डिवाइड किया, 40 और 12 का जो कॉमन हमें एचसीएफ मिला वो क्या था, 4 था। 4 10 टाइम्स 40, 4 3 टाइम्स 12, 10 Ratio 3 क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। ओके, तो ये था आपका बी पार्ट। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सी पार्ट पे। सी में क्या दिया है हमको, ratio of father's age after 10 years, यानी कि फादर 10 साल के बाद क्या था उनकी एज, तो अभी 42 के हैं, 10 साल बाद वो 42 प्लस 10 यानी 52 इयर्स के हो जाएंगे। To the age of son after 10 years, 10 साल बाद सन की एज कितनी है बेटे की, अभी वो 14 साल का है, 10 साल के बाद 14 प्लस 10 24 इयर्स का हो जाएगा। इनका Ratio यानी 52 अपॉन 24, दोनों को 4 से डिवाइड किया, आंसर मिला 13 Ratio 6। तो ये होगा इसका answer. After 10 years father और सन की एज का Ratio है 13 Ratio 6। तो ये सी पार्ट था, यही हमारा भी आंसर आया था। Last but not the least, इसका आखिरी डी पार्ट में क्या था, ratio of son's age to the age of father when he was only 30 years. जब पापा 30 साल के थे तब इन दोनों की एज का Ratio क्या है।
सो फादर की एज थर्टी है, बिफोर पहले क्या कितनी रही होगी, thirty two minus forty two minus thirty यानी ट्वेल्व ईयर्स पहले की बात चल रही है। अभी थर्टी कब रही होगी, अभी फोर्टी टू है, थर्टी ईयर्स अगर हम इसमें से कम करें यानी बारह बारह साल पहले उनकी एज थर्टी ईयर्स थी। तो एज ऑफ सन कितनी थी बारह साल पहले, फोर्टीन माइनस ट्वेल्व यानी टू ईयर्स। अब रिक्वायर्ड Ratio क्या होगा, थर्टी अपॉन टू, टू से डिवाइड किया यानी फिफ्टीन Ratio वन क्या है रिक्वायर्ड Ratio. देख लेना किसकी एज और किससे किसकी एज का Ratio पूछा है। Ratio of age of father to the age of son, पहले फादर ही लिखा है तो पहले थर्टी आएगा, फिर सन लिखा है तो फिर आएगा क्या टू, यानी कि चौदह बारह साल पहले वो कितने का था बेटा, चौदह माइनस बारह यानी दो साल का। तो थर्टी अपॉन टू आया यानी फिफ्टीन Ratio वन इसका हुआ फाइनल आंसर। यानी जब फादर तीस साल के थे तब बेटा दो साल का था, तो फादर और सन का Ratio जो है एज का वो फिफ्टीन Ratio वन होगा। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये वाले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। इनको एज ग्रुप वाले क्वेश्चन बोलते हैं कि आज की एज बता दी गई है, आज से कुछ साल बाद या कुछ साल पहले किसी की एज कितनी होगी ये पूछ लेते हैं, उसके हिसाब से देखो यहाँ पे Ratio पूछ लिया गया। तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है ये बात हमको समझना कि इन क्वेश्चन को हम बार बार प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि होता ये है कि जब हमारे पास क्वेश्चन पेपर आता है, एक क्वेश्चन तो हम सॉल्व कर नहीं रहे होते, यहाँ अगर एक्सरसाइज से सॉल्व करते तो हमें याद आ जाता है अरे ये वाला क्वेश्चन ऐसा था, सॉल्व कर लो। पेपर में तो हर चैप्टर के क्वेश्चन शफल होके आते हैं। तो क्या होता है, हमसे अगर उनने बोला कि जब फादर थर्टी इयर्स के थे तब Ratio बताओ, तो हम फादर की जगह थर्टी लिख देते हैं, पर सन की जगह फिर हम फोर्टीन ही लिख देते हैं। हम भूल जाते हैं कि हमको सन की जगह भी क्या करना है, चेंज करना है, क्योंकि फादर अगर थर्टी इयर्स के हैं यानी बारह साल पहले की बात चल रही है, तो सन बारह साल छोटा होगा, यानी फोर्टीन माइनस ट्वेल्व वो कितने का होगा, टू इयर्स का। तो Ratio फिफ्टीन Ratio वन आएगा, ना कि थर्टी Ratio फोर्टीन। तो ये चीज़ ध्यान हमें तभी रहेगी जब हम ज़्यादा से ज़्यादा इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। सो, इसी के साथ Question 16 हो गया ख़त्म, और सिक्सटीन्थ क्वेश्चन के साथ ही आपकी ये जो Class: 6 Maths की NCERT बुक की एक्सरसाइज 12.1 है ये भी ख़त्म हो चुकी है। बहुत सारे क्वेश्चन थे, टोटल 16 क्वेश्चन। हमने हर एक क्वेश्चन को बहुत ब्रीफ तरीके से सॉल्व किया, मैंने आपको एक्सप्लेन किया सो that आपको हर एक पॉइंट क्लियर भी हो जाए और कोई डाउट भी ना रहे आपको। आई होप आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। आगे बढ़ें तो अब इस एक्सरसाइज के बाद अगला टॉपिक शुरू हो रहा है जिसका नाम है प्रपोर्शन। यस, जिसका बहुत बेसब्री से हमको इंतजार था। Ratio and Proportion Chapter में मैंने आपको बोला था कि तीन इंपॉर्टेंट चीजें हमको पढ़नी है। सबसे पहले Ratio के बारे में पढ़ना है, फिर प्रपोर्शन के बारे में पढ़ना है और उसके बाद पढ़ना है एक मेथड जिसका नाम होता है यूनिटरी मेथड।
सो रेशियोज के बारे में पढ़ लिया, उसके ऊपर खूब सारे एग्जाम्पल सॉल्व कर लिए और एक्सरसाइज 12.1 में रेशियोज ही रेशियोज के क्वेश्चन थे, सारे क्वेश्चन भी हमने समझ लिए कैसे कैसे क्वेश्चन हमसे पूछे जा सकते हैं रेशियो के ऊपर। अब नया टॉपिक शुरू हुआ है प्रपोर्शन, तो इसका कंसेप्ट पढ़ेंगे कि प्रपोर्शन होता कहाँ है, क्या है और कहाँ कहाँ अप्लाई होता है, कैसे यूज कर सकते हैं प्रपोर्शन को हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, डे टू डे लाइफ में। फिर जब ये समझ में आ जाएगा तो इससे रिलेटेड बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी दिए होंगे हमको प्रपोर्शन से रिलेटेड। ये देखिए बहुत बड़ा टॉपिक है। फिर ये ट्राई दीज के कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, एग्जाम्पल 8, 9, 10 एग्जाम्पल के बाद शुरू हो रही है एक्सरसाइज 12.2। यानी कि जब प्रपोर्शन का कंसेप्ट समझ लेंगे कि होता क्या है प्रपोर्शन, उसके बाद ये ट्राई दीज के क्वेश्चन प्रपोर्शन पे बेस्ड हैं वो सॉल्व करेंगे, एग्जाम्पल 8, 9, 10 सॉल्व करेंगे और फिर ये जो एक्सरसाइज 12.2 है ये भी सारा प्रपोर्शन पे ही बेस्ड है। तो इतना सारा कुछ आपको सॉल्व करने मिलेगा। तो ज़रूरी है कि अगर आपको वो क्वेश्चन समझने हैं जो प्रपोर्शन के ऊपर बेस्ड हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अगली क्लास में आके प्रपोर्शन टॉपिक अच्छे से समझ लें। तब तक अभी रेशियोज पूरा ख़त्म हो चुका है, रेशियो के बारे में समझ लिया, एग्जाम्पल सॉल्व कर लिया, एक्सरसाइज सॉल्व कर ली। तो रेशियो से अभी तक की सारी चीज़ें रिवाइज कर लेना, सारे क्वेश्चन एक बार बिना देखे सॉल्व कर लेना, सो that अगली क्लास में हम नए टॉपिक प्रपोर्शन को समझ सकें। सो, आप विजिट भी कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है magnet brains डॉट कॉम। वहाँ आपको क्लास फोर्थ से लेके क्लास ट्वेल्थ तक सभी क्लासेस के नोट्स और वीडियो लेक्चर्स एक proper systematic chapter wise format में अरेंज मिल जाएंगे, जो आपकी पढ़ाई की जर्नी को और आसान बना देंगे। सो, बिल्कुल विजिट करें magnet brains डॉट कॉम और पढ़ते रहें Magnet Brains के साथ। Keep studying. Thank you so much. Bye bye.